हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो UKPSC का दोस्तों एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया हुआ है जो कि सम्मिलित है उत्तराखंड सम्मिलित राज्य कनिष्ठ अभियंता सेवा परीक्षा 2021 के संबंध में। जैसा कि आपको पता है कि UKPSC के द्वारा जूनियर इंजीनियर्स के फॉर्म निकाले गए थे, जिसके एग्जामिनेशन की डेट यूके ट्रिपल एस के द्वारा अपने कैलेंडर में भी दी गई थी कि मई माह में उसका एग्जाम पेपर होगा और वह डेट दोस्तों UKPSC ने फिक्स कर दी है। उसी के संबंध में आज का ये नोटिफिकेशन है। तो जिन भी दोस्तों ने UKPSC JE का एग्जामिनेशन फॉर्म भरा हुआ था, उनकी एग्जामिनेशन डेट दोस्तों आ चुकी है। आप लोग जल्द ही आयोग की वेबसाइट से अपने ADMIT CARD भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको अपना EXAM CALENDAR के बारे में बता देता हूँ कि आपका कौन सा एग्जाम कब होना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे विज्ञप्ति उत्तराखंड सम्मिलित राज्य कनिष्ठ अभियंता सेवा परीक्षा 2021 एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि विज्ञप्ति संख्या इतने के अनुसार उत्तराखंड सम्मिलित राज्य कनिष्ठ अभियंता सेवा परीक्षा 2021 के अंतर्गत विभिन्न विभागों में कनिष्ठ अभियंता यानी कि जूनियर इंजीनियर्स के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती द्वारा चयन हेतु लिखित प्रकृति यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा का आयोजन 7 मई 2022 शनिवार से लेकर के 10 मई 2022 मंगलवार तक होना निर्धारित किया गया है, जिसका एग्जामिनेशन डेट दोस्तों यहाँ पे नीचे दिया गया है। देखिए, आपका सबसे पहले 7 मई 2022 को फर्स्ट शिफ्ट में दोस्तों होना है 10 बजे से 12 बजे तक सामान्य हिंदी का पेपर, जो कि सबका कॉमन रहेगा, और सेकंड शिफ्ट में होना है 7 तारीख को सामान्य अंग्रेजी का पेपर, यह भी सभी लोगों का ही होना है। तो हिंदी और अंग्रेजी सभी स्ट्रीम्स वालों का होना है, भले ही आप सिविल वाले हो, आप मैकेनिकल वाले हो, आप इलेक्ट्रिकल वाले हो, आप एग्रीकल्चर वाले हो, सभी का ये एग्जाम पेपर होना है, ठीक है। बाकी 8 तारीख को आपका फर्स्ट शिफ्ट में सिविल का और सेकंड शिफ्ट में भी सिविल का एग्जाम पेपर होना है। तो फर्स्ट शिफ्ट में सिविल इंजीनियरिंग का प्रथम प्रश्न पत्र होना है 9 बजे से 12 बजे तक, और सेकंड शिफ्ट में 2 बजे से 5 बजे तक सिविल इंजीनियरिंग का दूसरा प्रश्न पत्र होना है। इसी प्रकार से 5 तारीख को ही दोस्तों सोमवार को दिन आपका मैकेनिकल इंजीनियरिंग का प्रथम प्रश्न पत्र और मैकेनिकल इंजीनियरिंग का दूसरा प्रश्न पत्र का एग्जाम पेपर होना है। टाइमिंग आपकी वही है। तो देखिए, 7 को हिंदी और अंग्रेजी का है, सबका कॉमन है। 8 तारीख को सिविल वालों का है, 9 तारीख को मैकेनिकल वालों का है और 10 तारीख को इलेक्ट्रिकल और एग्रीकल्चर वालों का है। तो 10 तारीख को इलेक्ट्रिकल फर्स्ट जो हमारा प्रथम पत्र है वह फर्स्ट शिफ्ट में 9 से 12 तक, और इलेक्ट्रिकल एग्रीकल्चर सेकंड जो पेपर है आपका वह है 2 बजे से 5 बजे तक, ठीक है। तो 7 से लेकर 10 तक ये है दोस्तों। अगर आप सिविल वाले हों, इलेक्ट्रिकल वाले हों या फिर आप मैकेनिकल वाले हों तो आपका हिंदी और अंग्रेजी का 7 तारीख को ही होगा। लेकिन सिविल वाले हैं तो सिविल का जो टेक्निकल का पेपर है वो 8 तारीख को, मैकेनिकल वालों का 9 तारीख को और इलेक्ट्रिकल वालों का 10 तारीख को होना है। तो और आप दोस्तों, आप लोग अपने ADMIT CARD UKPSC की ऑफिशियल वेबसाइट U K P S C dot government dot in से 21 अप्रैल 2022 से डाउनलोड कर सकते हैं। 21 अप्रैल 2022 से आयोग की वेबसाइट से आप अपने ADMIT CARD को डाउनलोड कर सकते हैं और आपको किसी प्रकार से पृथक रूप से प्रवेश पत्र नहीं भेजे जाएंगे। तो ये है दोस्तों आपका EXAM CALENDAR। तो कर लीजिए तैयारी, अच्छा मौका है दोस्तों, एग्जामिनेशन डेट आ चुकी है, आपके पास में एक महीने का समय अभी बचा हुआ है अपनी तैयारी को करने के लिए। तो एक महीने में अच्छे से रिवीजन कीजिए, अच्छे से अपने पॉइंट्स को क्लियर कीजिए, खासकर हिंदी, अंग्रेजी और टेक्निकल के साथ साथ में दोस्तों आप लोग पढ़ते रहिएगा। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप जूनियर इंजीनियर्स के लिए जरूर देखें, क्योंकि UKPSC अपने approximately twenty to thirty percent question जो है वह रिपीट करता है। तो पिछला जो UKPSC के जितने भी हिंदी के पेपर हुए हैं, अंग्रेजी के पेपर हुए हैं, उनको आप देख लीजिए। और सिविल वाले सिविल का दो हज़ार जो सोलह में शायद पेपर हुआ था, सोलह में हुआ था या पंद्रह में हुआ था, वो वाला पेपर और एक दो हज़ार बारह के आसपास में हुआ था, वो पेपर वो पेपर्स आप जरूर देख के जाएँ, क्योंकि वहाँ से आपकी बहुत सारी चीज़ें क्लियर होती हैं। बाकी UKPSC का एग्जाम पैटर्न दोस्तों ईजी रहता है, सरल रहता है पेपर, तो आप लोग नॉर्मली अच्छी तरीके से तैयारी करते हुए जाएँ, अपने कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए जाएँ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करके जाएँ, खासकर टेक्निकल वाले सेक्शन में जितना ज़्यादा आप ऑब्जेक्टिव करके जाएंगे उतना ही अच्छा आपको दोस्तों प्रॉफिट होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।